सो चाहे आप online में ब्लॉगिंग करते हो, व्लॉगिंग करते हो, या आप एक यूट्यूबर हो, या आप एक एफिलिएट मार्केटर हो, या आप एक सीपीए मार्केटर हो, या आप कुछ भी करते हो, और अगर आप वेबसाइट यूज करते हो, चाहे वो ऑफलाइन भी बिजनेस हो आपका और आप ऑफलाइन बिजनेस के लिए भी वेबसाइट यूज करते हो, या कुछ भी करते हो और उसमें अपना एक वेबसाइट या लैंडिंग पेज या फनल यूज करते हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने इस चीज़ को समझ लिया तो आगे जाके आप इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट लोगे और मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि इससे आप बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हो इस टेक्निक को यूज करके अपने online ऑफलाइन बिजनेस में, या आपका कोई भी पैशन है, हॉबी है, उसमें अगर आप वेबसाइट यूज कर रहे हो तो। So let's get started. So guys, my name is T and I'm the best in the world and you are watching Online Money as usual. तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ what is Facebook Pixel and कैसे आप इसका यूज कर सकते हो, how to use and how to fix it, how to set up in your website, how to set up Facebook Pixel in your website. तो Facebook pixel है क्या वो मैं आपको पहले आराम से सिंपल सा समझाऊंगा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल समझाता हूँ मैं। वैसे भी आप और भी वीडियोस देख सकते हो। अगर चैनल पे कहीं से आ गए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबाना, और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करो यार। और एक क्वेश्चन है मेरा आप लोगों से कि क्या आप फेसबुक को एज अ मार्केटिंग यूज करते हो या नहीं? Let me know in the comments. अगर आप यूज करते हो तो लिखो हाँ हम यूज करते हैं, सिर्फ हाँ भी लिखोगे तो चलेगा, और नहीं करते हो तो ना लिखो, ताकि मैं अपने वीडियोस को इम्प्रूव कर सकूं और आप लोगों के लिए वैसी मार्केटिंग की वीडियोस ला सकूं जो आपको हेल्प करे आपके फेसबुक मार्केटिंग में। So please let me know in the comments. Video में आगे बढ़ते हैं और वीडियो में मैं जैसे कहा कि मैं आपको बहुत सिंपल भाषा में समझाऊंगा कि facebook pixel क्या होता है। देखो क्रिटिकल सब समझाते हैं, टेक्निकल सब समझाते हैं, लेकिन मैं समझाऊंगा बिल्कुल ही सिंपल। क्या अब सुनो, facebook pixel है क्या? देखो क्या होता है, एक मान लो कुछ जादू, ठीक है, मैजिक, आपके शरीर में मैंने एक मैजिक डाल दिया और आप जहां भी जा रहे हो और मैं आपको ट्रैक कर रहा हूं कि आप यहाँ जा रहे हो, यहाँ जा रहे हो, आप किससे मिल रहे हो, क्या कर रहे हो। इसको हम ऐसा देख सकते हैं कि मैंने आपके शरीर में एक ट्रैकर डाल दिया। फिर थोड़ा टेक्निकल हो गए हैं अपन, लेकिन मान लो आपके शरीर में मैंने एक ट्रैकर डाल दिया और आप कहीं पर भी जा रहे हो, किसी से मिल रहे हो या कुछ कर रहे हो, तो मुझे पता चल रहा है। लाइक आपका मोबाइल को कहीं भी ट्रैक किया जा सकता है। आपको जैसे पता होगा कि जो कंपनी है या कुछ केस वेस हो जाए तो पुलिस वाले भी आपके मोबाइल को ट्रैक कर सकते हैं और आप कहाँ जा रहे हो, किससे मिल रहे हो, क्या काम कर रहे हो, तो वो ट्रैकर के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। तो वैसे ही इन मार्केटिंग जब आप पेड एड्स चलाते हो तो वहां ट्रैकर का यूज किया जाता है, that is called Facebook pixel. तो उस Facebook pixel को क्या किया जाता है, Facebook pixel को उठा के आपके वेबसाइट, लैंडिंग पेज, फनल जो भी आप यूज करते हो उसमें डाल दिया जाता है। फिर क्या होता है, जब कोई भी विजिटर आता है आपके फनल में, लैंडिंग पेज पे या आपके वेबसाइट पे, तो वो उसको ट्रैक करता है और फिर जब आप अगेन उसी ऐड को चलाते हो तो वो ऐड उन्हीं लोगों को बार बार दिखाई देती है। अब आप सोच रहे हो कि इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि आप बार बार उनको रीटारगेट कर रहे हो, रीटारगेट कर रहे हो और एट the end क्या होता है, जिस चीज को आप सेल करने की कोशिश कर रहे हो या जिस चीज को आप लाइक करने की कोशिश कर रहे हो या जिस चीज की ब्रांडिंग या जिस चीज की मार्केटिंग करने की कोशिश कर रहे हो, वो बंदा एट the end attract हो जाता है और वो आपकी चीजों को खरीद लेता है, बाय कर लेता है या लाइक कर देता है या उस जोन में चले जाता है जिस जोन में आप उसको डालना चाहते हो। तो ये है Facebook pixel का पूरा काम, ठीक है। अब जो नेक्स्ट चीज है कि इसको जनरेट कैसे करें और इसको सेट कैसे करें अपने वेबसाइट या फनल में, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। अभी तक समझ लेना, नहीं समझो तो फिर से जाओ वीडियो को फिर से देखो और वीडियो को लाइक जरूर करो। अब मैं दिखाता हूं आपको इसको सेटअप कैसे करना है, राइट। चलो अब सेटअप करते हैं। सो यहाँ पर मेरे पास एक पुराने क्लाइंट की आईडी है, मैंने तो अपना जनरेट कर लिया हुआ है। तो एक पुराने क्लाइंट की आईडी है जहाँ से मैं आपको दिखाऊंगा Facebook pixel का। तो यहाँ मैं क्लिक करूंगा, यहाँ ऊपर में आपको क्लिक करना है लेफ्ट में एड मैनेजर। एड मैनेजर में जैसे क्लिक करोगे यहाँ बहुत सारे चीज़ें हैं सीखने के लिए, बहुत सारी चीज़ें सीखने के लिए, वो आपको सीख सकते हो क्लिक करके, और भी आपको मैं आगे सिखाऊंगा कि क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पिक्सल्स। पिक्सल्स पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। पिक्सल्स पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो कुछ इस फॉर्म में चीजें खुलेंगी जो अभी खुल रही हैं। ओके, तो खुलने देते हैं इसको। सो गाइस ये चीज खुल गई है, ठीक है। यहाँ तीन ऑप्शन है, डाटा सोर्स में आपको रहना है, डाटा सोर्स में जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ खुल जाएगी। देखो इजी अब करना क्या है, इजी ये करना है कि यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा अगर आप Facebook pixel पहले जनरेट नहीं किए होगे तो, ठीक है। एकदम फ्रेश बता रहा हूँ, ये एकदम फ्रेश आईडी से। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, बस आपको इस पे क्लिक करना है सेट अप पिक्सल पे। जैसे आप सेट अप पिक्सल पे क्लिक करोगे तो ये कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर मैनुअली लिखा है, कनेक्ट अ पार्टनर प्लेटफॉर्म लिखा है और ईमेल इंस्ट्रक्शन टू डेवलपर, ठीक है। तीन चीज का आपको ऑप्शन दिया है। आपको क्या करना है, manually install pixel code yourself पे क्लिक कर देना है। क्लिक, जस्ट सिंपल क्लिक हो गया। अब देखो यहाँ फर्स्ट लिखा है locate the header code for your website, ठीक है, अपने को ये नहीं चाहिए। अब जो सेकंड लिखा है copy the entire pixel code and paste into the website header, बस आपको इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक हो गया। अब क्या करना है, आपको उस वेबसाइट को खोलना है जिसमें आपको ये चीज इंस्टॉल करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर क्लिक करूंगा मैं, ये मेरे पास एक वेबसाइट है that is called Builderall. आपको पता है मैं बिल्डर यूज करता हूँ, आप भी यूज कर सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए नीचे आपको वीडियो मिल जाएगी, उस पर क्लिक करना। 50 लैक्स तक आप ईयरली कमा सकते हो सिर्फ इस प्लेटफॉर्म को यूज करके, जहां मैं वेबसाइट भी बना रहा हूँ, जहां से मैं ईमेल्स भी भेज रहा हूँ, जहाँ से मैं पूरा अपना एफिलिएट मार्केटिंग और डिजिटल मार्केटिंग का काम कर रहा हूँ। तो वो आपको वीडियो में नीचे मिल जाएगा। यहाँ मैं आपको पिक्सल सेटअप करना बताता हूँ। अब देखो यहाँ पर आपको साइड में ये चीज दिख रही है, 3 3 1 1 7 चीज दिख रही है, 7 टैब्स दिख रहे हैं। फर्स्ट टैब जो है वो पेज का टैब है, उस पर क्लिक करना है आपको। क्लिक जैसे ही करोगे यहाँ पर एडिट the layout का ऑप्शन है, इस फर्स्ट पे इसको आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लेआउट पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर आपको 5 ऑप्शन टॉप में मिल जाएंगे। फर्स्ट से सेकंड वाले पे आपको क्लिक करना है, that is called setting. Setting में क्लिक करना है और नीचे आना है। नीचे जब आओगे तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है Facebook pixel स्क्रिप्ट। बहुत ज़्यादा इजी है इसमें। अगर आप वर्डप्रेस में या किसी कोडिंग वेबसाइट में जाते हो वहाँ बहुत ज़्यादा हार्ड है, बिलीव मी, बहुत सारी कंफ्यूजिंग चीज़ें हैं वहाँ पर। यहाँ बहुत ज़्यादा सिंपल है, बस यहाँ 3 स्टेप है जैसे कि मैंने आपको बताया। और यहाँ पर आके बस यहाँ पर Ctrl+V और यहाँ पर आपका पिक्सल लग गया। पिक्सल को सेव कर दो, जैसे ही सेव कर दोगे ये ओके हो जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ आगे। तो चलते हैं Facebook pixel पे, let's go. सो ये चीज़ को हम लोगों ने वहां लगा दिया है। अब आपको करना है कंटिन्यू। कंटिन्यू जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ दो ऑप्शन देगा, मैनुअली इंस्टॉल इवेंट कोड और यूज फेसबुक इवेंट सेटअप। तो आपको फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है इवेंट सेटअप पे, और यहाँ पर जिस वेबसाइट में आपने डाला है उस कोड को उस वेबसाइट के लिंक डाल के ओपन वेबसाइट पे क्लिक कर देना है और फिर उसके बाद ओके कर देना है, ये फिनिश। बस इतने में आपका चीज सेटअप हो जाएगा। अब जो सेकंड चीज है कि फेसबुक का कैसे पता करेंगे कि आपके इस वेबसाइट में जो पिक्सल है वो लग गया है या नहीं लगा है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ कैसे वो आप पता करोगे। ओके, सो लैंडिंग पेज में मैंने लगा के रखा हुआ है। तो यहाँ पर देखो एक चीज है that is called Facebook pixel helper, जो आपको फ्री में मिल जाएगा गूगल क्रोम पे। उसको आप एक्सटेंशन के तौर पे अपने गूगल क्रोम में ऐड कर सकते हो। तो जैसे ही यहाँ मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मुझे पूरा उसका डाटा दे देगा कि यहाँ पर मैंने लगा रखा है। देखो जैसे कि यहाँ 2 लिखा हुआ है तो मैंने यहाँ लगा रखा है। तो ऐसे ही आप भी अपने साइट का पता कर सकते हो कि आपने लगाया है या नहीं लगाया है। ऐसे ही करके आप किसी भी वेबसाइट का पता कर सकते हो कि उसमें पिक्सल लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है, पिक्सल फेसबुक के पिक्सल को फाइंड करने के एक्सटेंशन से। और ये बहुत ही ज़्यादा इजी प्रोसेस है जो मैंने आपको बताया है। तो ऐसे ही करके आप हर लैंडिंग पेजेस, फनल, वेबसाइट्स में पिक्सल का यूज़ करके रीटारगेट कर करके अपनी हर चीज़ को सेल कर सकते हो। और ये बहुत ही ज़्यादा ईजी तरीका है।
मैंने आपको दिखाया था लाइव वीडियो में ऑन my Instagram. अगर आपने फॉलो नहीं किया तो वहाँ फॉलो कर लो, क्योंकि हर चीज़ की वीडियो नहीं बना पाता हूँ। अभी मैंने रिसेंटली एक कैंपेन लॉन्च किया था, वीडियो कैंपेन, जिसमें मैंने आपको लाइव दिखाया था कुछ चीज़ें कि क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं फेसबुक ऐड में। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आप इंस्टाग्राम पे टच में रहा करो, क्योंकि वहीं मैं सारी लाइव चीज़ें डालता हूँ, क्योंकि हर चीज़ों का वीडियो बनाना I think possible नहीं है। छोटी छोटी चीज़ों का वीडियो बनाऊंगा, आप भी नहीं देखोगे, बोर हो जाओगे, इसीलिए मैं वहाँ पर डाल देता हूँ वो सारी चीज़ें। तो वहाँ आप फॉलो कर सकते हो @TOUHIDAHMADOFFICIL official, नीचे उसकी लिंक भी आपको मिल जाएगी। और गाइज अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो BUILDERALL, तो ज्वाइन now BUILDERALL, क्योंकि BUILDERALL आपको हेल्प करता है affiliate marketing, CPA marketing, online marketing, digital marketing, मतलब पूरी मार्केटिंग की चीजों में ऑन डिजिटल प्लेटफॉर्म। वहां आप ईमेल्स भेज सकते हो, वहां लैंडिंग पेजेस, वेबसाइट्स, फनल्स, हर कुछ आप बना सकते हो। इवन अपने टीम को भी वहां मैनेज कर सकते हो, इवन आप वीडियो क्रिएट कर सकते हो, और भी बहुत सारे फीचर्स, 100 प्लस फीचर्स और 28 प्लस टूल्स, प्लस आप वहां से 50 लाख रुपए पर ईयर कमा सकते हो। ये तो हो गई दूर की बात, आप पर मंथ वहां से 1 लाख रुपीज ऑलमोस्ट कमा सकते हो, मतलब $1000, 60 से 70 हजार रुपए आप हर महीने ऑन एवरेज कमा सकते हो। अगर आपको ज्यादा पैसा नहीं कमाना, कम में संतोष करना है तो सेटिस्फाई होना है, तो उसके लिए आप नीचे लिंक मिलेगी, उसको चेक कर लो। नीचे लिंक है, पूरा फुल डिटेल है BUILDERALL का, और बहुत सारे मैं उसमें आपको बोनसेस दे रहा हूँ, जैसे CPA course and all thing, जो आपको पता चल जाएगी नीचे वीडियो में, और आपको सारी चीजें वहां मिल जाएगी। तो अगर वो ज्वाइन कर लोगे तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा, और वहां पर आप पिक्सल्स का भी यूज बहुत ही ज्यादा इजी कर सकते हो। और आपको पता है बहुत ज्यादा अंडररेटेड टूल है, क्योंकि $49.9 में आपको हर चीज वो दे रहा है जो आपको digital marketing, affiliate marketing, CPA marketing और online मार्केटिंग के लिए चाहिए। तो see you in next video, bye bye, जय हिंद।